देखिए, बाहर का खाना भले ही सबको अच्छा लगे, लेकिन चार दिन जब आप भी बाहर का खाना खा लेते हैं ना, तो फिर घर की खिचड़ी की याद आती है। और कुछ ऐसा ही हो रहा है Vanraj के साथ। जी हाँ, घर की खिचड़ी का स्वाद तो पता लग रहा है, अब धीरे धीरे घर का भी एहसास जो है कहीं ना कहीं दिल में समा ही जाएगा।
एक ही रात में अकल ठिकाने आ गई।
बैग खाली है बाबूजी, कुछ फाइल्स और ऑफिस के कपड़े लेने आया। कल बहुत कुछ नहीं रहेगा।
बहुत कुछ नहीं, सब कुछ यहीं रह गया। तूने सब कुछ खो दिया है Vanraj.
खोना पाना तो लगा रहता है बाबूजी, आज खोया है कल पा भी लेंगे।
अनुपमा का पति Vanraj लौट आया है अपने घर। बापूजी को लगा कि उसे एक ही रात में अकल आ गई, मगर कहाँ, फिलहाल तो वो खाली बैग लेकर आया है अपना बचा हुआ सामान लेने। बापूजी और अनुपमा को कोई खुशी नहीं है Vanraj के लौटने पर, मगर बा अपने बेटे को घर पर देखकर बहुत खुश हो गई। Vanraj ने बा के सामने घर खर्च के लिए पैसे भी दिए तो बापूजी और अनुपमा ने मना कर दिया, तो बा उन पैसों को ना ले सकी।
घर खर्च के लिए थोड़ा पैसा।
बा, हमें इन पैसों की जरूरत नहीं।
अनुपमा सही कह रही है, हम अपना खर्चा देख लेंगे।
मगर तोशु की पढ़ाई के लिए फॉर्म और ब्लैंक चेक देकर Vanraj को मानो जीत मिल गई। उसने मन में ठान लिया है कि वो एक एक करके अपने परिवार के सदस्यों को अनुपमा से दूर कर ही देगा। और उसका इरादा तब पक्का हो गया जब पाखी अपने पापा को देखकर लिपट गई और अपने पापा के साथ ही वो कमरे से बाहर भी निकली। तब ऐसा ही लग रहा था कि शायद पाखी अब पापा के साथ रहने चली जाएगी। हालांकि इस बात पर तो सस्पेंस अभी भी बना हुआ है, मगर इससे पहले कि Vanraj जाए, बा ने उसे डिनर के लिए बिठा दिया। बा के घुटनों का दर्द देखकर अनुपमा ने खाना परोसने की बात कर दी तो Vanraj को फिर खुशी मिल गई, मगर उसकी खुशी पर पानी फेर दिया समर ने, क्योंकि अनुपमा Vanraj को खाना मजबूरी में परोसने की तैयारी कर ही रही थी कि समर आगे बढ़कर आया और उसने खाना परोस दिया और Vanraj की खुशी को कम कर दिया।
तू मेरी चिंता मत कर, गर्मा गर्म खा, मैं परोसती।
वाह, आप बैठी रहिए ना, मैं परोसती हूँ।
Vanraj ने खाना शुरू किया और फिर घर का खाना खाते ही चम्मच छोड़कर वो हाथ से खाने लगा और उंगलियां भी चाटने लगा। घर के बाहर चाहे कई प्रकार के पकवान हों, मगर जब घर की खिचड़ी मिलती है तब वो बहुत स्वादिष्ट मिलती है। ये बात तो Vanraj भी जानता है, इसीलिए तो वो भूल गया था कि वो काव्या को मीटिंग का बहाना बताकर यहाँ आया है। काव्या का फोन आया मगर वो बात न कर पाया। मगर लगता है जब बा ने पापड़ लेने की बात की तो शायद काव्या ने बा की आवाज सुन ली है। अब जब Vanraj काव्या के पास वापस जाएगा तब वहां उसकी फिर से क्लास लगेगी, ये तय है।
A B P news report.
ये है A B P news, आपको रखे आगे।